आज का हमारा टॉपिक है थेरम्स आन प्रपोर्शन्स प्रपोर्शन्स से ओपर जो हमारे थेरम्स हैं उनमें सबसे पहला थेरम है थेरम आफ इन्वर्टेंडो थेरम की एक स्टेटमन रोती है एक प्रूफ होता है इन्वर्टेंडो थेरम आफ इन्वर्टेंडो क्या है एफ ए रेशिवी सीरेश purty बी इंडं वहा क्या है थेशा इन्वर्टेंडो की जो कॉम्पोनिट्स पारशो हुए और जो इक वालिटिए कि ए और उर्टी की इल्भोतर या क tapping i. खेरम आफ इन्वर्टेंडो क्या कहता है? इन्वर्ड से है, इन्वर्स से कि अगर आप के पास एक रेशो दूसरी रेशो के बरबर है पहली रेशो को आप आडर चेंज करेंगे तो दूसरी रेशो को भी आडर चेंज हो जाएगा और वो दोनों तब इक्वालिटी गोएगे अब इसका प्रूफ अगर करना चाहें तो बड़ी सानी से किया जा सकता है ये दिया वेला है, ए रेशो बी किसके बरबर है सी रेशो बी के तो ये इसका मतलब क्या है? ए और बी इस इकल टू सी और डी ऐसे ही है अगर हम इसकी क्रॉस मल्टिकेशन करें यानि या इसको रिवर्स कर दें तो इसको रिवर्स करेंगे तो ये क्या आएगा? या क्रॉस मल्टिकेशन कर लें क्रॉस मल्टिकेशन कर लें ये डी इदर ले है और ये सी निचे ले है ऐसे ही होगा यह D denominator से numerator चल जाएगा, C denominator में आजएगा, बिलकुल यहां से क्या होगा, यह B उपर चला जाएगा, और A जो है हमों, नीचे आजएगा, यह बात follow कर भी बलाओ, D उपर चला जाएगा, और C नीचे आगया, इसी तरह B उपर चला जाएगा, और A नीचे आगया, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, B उपर A इस इकल टू, D उपर C, के नहीं, एक ही बात है, अगर आप ने यह कहा है, कि D उपर C, B उपर A के ब्रबर है, तो यहां भी आप यह ही कह रहे हैं, कि B उपर A, D उपर C के ब्रबर है, नहीं समझाएगी, अगर आपके पास X जो है, वो 7 के ब्रबर है, तो 7 को आप X के ब्रबर लिख लेंगे, यह की बात ही, तो यह फिर किसके ब्रबर है, यह है B रेशो A, और वो किसके ब्रबर है, D रेशो C प्रूव हो गया, थेरम आप इनवर्ट अड़ गया, क्या था? अगर दो रेशोस इक्वल हैं, उनके ओर रेवर्स करके भी एक्वालिटी बरकदार रहेंगी, दोनके ओर रेवर्स करके, A रेशो B का और धिया, B रेशो A, और C रेशो D का और धिया, D ratio C next एक example है, इसी किसम की ज़रा देखें example number 1, इसकी क्या statement है example number 1 वो ये कह रहा है कि if 3M ratio 2N रवर है P ratio 2, क्योंके then order reverse कर दें 2N ratio 3M किसके रवर होजेगा 2Q ratio P अब ये आप चाहें तो direct theorem of inverter ने भी लबा सकते हैं जा पिर इसको simplify इस तरह सी भी कर सके हैं जैसे theorem of inverter ने हमने प्रूव किया ये जो 3M ratio 2N बराबर है किसके P ratio 2Q के यहां से महरे रपस आया 3M over 2N बराबर किसके आजेगा P over 2Q एक चीज़ आप ये भी याद रखें कि अगर हम दोनों के रसी प्रोकर लेने तो फरक नहीं पड़ेगा अर्यू अनकंफर्टेबल इसका रसी प्रोकर लेने इसको पर लेजें उसको निचे लेए किसी तरह उसको पर लेजें उसको निचे लेए तो यह जैसे हमने क्रॉस मल्टिपेशन करकी किया तो आप यह कर सकते हैं कि डिनॉमिनेटर अगर आप नियूमिनेटर में बेते हैं डिनोमिनेटर आपका निमेडर में आ गया और निमेडर आपका निमेडर मन गया ये काम दूसरी तरभी करना है तो फ्ऱरख नहीं पड़ेंगा त॔र दिमॡ़नीटर निमेडर बन गया और ढ़्यूमे श्राब tes अप ये किसके बरहबर आ यह 2N ratio 3M is equal to 2Q ratio P यही हमने साबत करना था next theorem देखते है next हमारा theorem है theorem of alternando if A ratio B is equal to C ratio D then A ratio C is equal to B ratio D इनकी components change होगी है इसलिए हम इसे क्या कहते है theorem of alternando यह ज़रा गोर करें यह जो पहले है इसकी ratio पहले के साथ ले ली गई है यह ज़रा समझ ले पहले ज़र इज़र देखने पहले समझ ले A ratio B is equal to C ratio D तो A की पहले वाले की ratio पहले के साथ ले ली गई है दूसरे वाले की ratio दूसरे के साथ ले ली गई है तो वो बराबर आ रहा है और टर्नेंडो कह रहा है देखें कैसे है यह A ratio B बराबर है C ratio D के तो इसको हम लिखेंगे A over B is equal to C over D यह तो ratio की definition की अब मैंने सिर्फ यह करना है कि यह वाला देखें ज़रा यह वाला C मैं ज़र ले होंगा और यह वाला B उदर ले जाँगा क्योंकि मुझे नजर आ रहा कि मुझे बस यही करना है A over C is equal to B over D यह क्या बंजेगा A ratio C is equal to B ratio D क्या follow किया आपने यह बात आपने यह बात follow की A ratio B C ratio D के अगर बराबर है तो A over B C or D के बराबर होगा मैं सिर्फ यह वाला नीचे वाला B उदर ले गया रूपर वाला C इदर ले गया यह बन गया A ratio C is equal to B ratio D तो alternando में हुआ क्या है जो given ratio थी उसकी पहली components की ratio और उसकी दूसरी components की ratio आपस में बराबर आएगी यह पहली components की ratio आगी A और C की और यह दूसरी components की ratio आगी B और D की तो यह था हमारा second theorem theorem of alternando यह आपको वो पूछ लेता होता है इसमें MCQs में भी इसलिए आपको यह याद रना चाहिए कि theorem of invertendo में क्या होता है सिरफ ratio की components interchange होती है order reverse हो जाता है theorem of alternando में क्या हो रहा है कि उसकी first components की ratio बराबर है second components की ratio next example number 2 की statement है if 3p plus 1 ratio 2 q is equal to 5 r ratio 7 x then prove that 3p plus 1 ratio 5 r is equal to 2 q plus 7 ratio 7 x अब अब दा सकते हैं हुआ क्या है इसमें तरा बोले सबस्ट क्या हुआ है इस से यह आने में क्या हुआ है क्या क्या कौन सी चेंज हुआ है साबस्ट बताओ क्या चेंज है जी नहीं डेली देखो इसमें basically इसको direct आप नाम देके theorem of alternando की मदद से भी कह सकते है theorem of alternando क्या कहता है जो दो gimmer ratios है उनमें पहली पहली की ratio ले ले सुनें न अभी तर जो दो gimmer ratios है एक ratio दी एक यह दी हुई है तो first first की ratio ले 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 यानि 3P plus 1 ratio 5R वो बराबर किसकी हैं चाहिए second second ratios की second second ratio के उनकी ratio के first components की ratio should be equal to ratio of the second components यह अल्टरनेंडो theorem यही कह रहा था first यह देखें first components की ratio A ratio C and second components की ratio B ratio D यह बराबर हो यही कह रहा न यह theorem of alternando कह रहा है आपको समझ दिया रहा है जो दो ratios की components है A ratio B is equal to C ratio D दिया बना इसकी first component क्या है A first component A ratio B की first component क्या है और इसकी first इसकी C तो A ratio C ले ले नहीं है इसकी second component तो B ratio D ले नहीं यह समझा रहा हूंगा आपको alternando theorem यह कहता है ठीक है और inverter अंडो तो कहता था order change करते है alternando क्या कह रहा है आपने first first और second second की ले ले लिए अब यह गोवर करें 3P plus 1 में first यह है और 5 और है इन दोनों की ratio ले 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 है और यह second second की ले ले है अब दो चीज़ें है या तो आप theorem की statement लिखें आप लिखेंगे by alternando theorem alternando theorem की statement भी लिखेंगे आप यह फिर लिखेंगे by alternando theorem a ratio b is equal to c ratio d implies a ratio c is equal to b ratio d यह statement लिखेंगे उसके बाद answer लिखेंगे यह फिर direct way है जो आप यह कर सकते हैं यह जब आपने consider रही है तो इसका क्या मतलब है इसका मतलब है 3p plus 1 over 2q is equal to 5r over 7x यहाँ आप गोर कर रहे हैं कि मैंने चुके कोई value find नहीं करनी इसलिए मैं product of means or product of exchange नहीं कर रहा यहाँ मैंने एक ratio को दूसरी ratio में convert कर रहा है that's why मैं product of mean or product of exchange नहीं कर रहा मैं सिरफ वो ratio की जो definition है वो use कर रहा हूँ 3p plus 1 ratio 2q आजेगा 3p plus 1 over 2q 5r over 7x अब just इस 5r को इदर लें है यानि 3p plus 1 over 5r और यह 2q को उदर ले जाएं 2q over 7x यह बात follow की है 5r numerator में है denominator में आजेगा और यह denominator वाला numerator में चलाजेगा इसके बाद अब यह क्या बन जाएगा यह सिदा सिदा बन जाएगा 3p plus 1 ratio 5r is equal to 2q ratio 7x जो आपने यह प्रूब करना था 3p ratio 5r is equal to 2q ratio 7x यह था हमारा second theorem alternando theorem next theorem देखते हैं जी next theorem number 3 है theorem of component इसकी statement दो पार्ट्स है if a ratio b is equal to c ratio d then a plus b ratio b is equal to c plus d ratio d अब यह मैं पहले यह समझा दूँ आपको इसका क्या मतलब है first part का first part क्या दियाव है a ratio b is equal to c ratio d a ratio b किसके बराबर है a और b के और c ratio d किसके बराबर है c और d अब वो कहता यह है यह बड़े गोर्वरी बात है कि इसके numerator में अगर denominator add कर दिया जाए यह समय बरी बात है numerator a इसमें अगर आप denominator add कर दें और यह काम दूसरी तरह भी कर दें तो कोई फ़र नहीं पड़ेगा यानि आप यह कर दें अगर a प्लस b और b is equal to c प्लस d क्या यह बात समझाई है आपको इसे हम कहते है component समझाई है क्या समझाई है कि a और b है आपने इसके numerator में इसी का denominator add कर दें इसी तरह उसके numerator में इसी का denominator add कर दें तो ratio में फरक नहीं पड़ेगा करके देखें वैसे कोई नहीं करके देखती है नहीं आप देखें नहीं मुझे पताएं जरा कोई ratio दें मुझे यह देखेंगा 2 ratio 3 2 over 3 किसके बराबर है यह बराबर है किसके 4 over 6 के होता है कि नहीं होता 2 over 3 4 over 6 के बराबर है अब मैं करने ही यह लगाँ 2 plus 3 over 3 3 और 4 plus 6 over 6 क्या यह बराबर है क्या है वैसे उपर क्या है 5 over 3 और इदर क्या है 10 over 6 क्या 5 over 3 10 over 6 के बराबर है नहीं है चाबाज है यहां से 2 common निकलेगा 5 बना देगा 2 common निकलके कट जाएगा 3 बना देगा अब यह बात समझने वरी थी जो आपको समझा दी है क्या देखो एक ratio थी 2 over 3 वह बराबर थी 4 over 6 के मैंने क्या किया है इसके numerator में इसका denominator add किया है numerator में denominator add किया है और denominator को ऐसे लिखर नदी है सेम काम मैंने यह किया है numerator में denominator add किया है और इन्म जम्म टराइसा लिखा है नदीचा यह ऐ है यह क्ता बों कि अगर कोई रेशो दीओ है आप डिनॉमिनटर उसमें एड कर दें इधिर भी डिनुम्टर उसमें एड कर दें फिर भी रेशो दोनों ही सेम रएगे इन अब इसको मैं क्या लिखूंगा A plus B ratio B is equal to C plus D ratio D क्या यही नहीं साबत करना था A plus B ratio B is equal to C plus D ratio D जो इसका second part है उसको जरा बहुर कीजिएगा यह तो मैं numerator में कर रहा था न देखें मैं यह कर रहा था कि numerator में denominator add कर रहा था अब उल्टा होना है denominator में numerator add करना है तो यह क्या होगा यह है A ratio B is equal to C ratio D किसके पराबर है A over B is equal to C over D क्या करना है numerator वैसे रखना है और numerator को जाके denominator में add करना है numerator वैसे रखना है और numerator तो जाके denominator में add कर दें तो ये किसके वराबर आएगा A ratio A plus B is equal to C ratio C plus B तो बचो समझाई component में क्या है component theorem क्या कहता है कि दो given ratio में अगर आप denominator numerator में add कर दें एक ratio में दूसी ratio में भी वही कर दें तो answer सेम रहेगा A over B में numerator में आपने B add की है numerator में B add की है दोनों बराबर रहेंगे यहां क्या किया है denominator इसलिए इसके दो पार्ट है A जो पहला पार्ट था है A plus B ratio B बराबर है C plus D ratio D और दूसरा क्या है A ratio A plus B is equal to C ratio C plus D क्या आप सब को समझागी component theorem invertendo दूछरा क्या चाहा alternando invertendo में क्या चाहा order reverse one alternando में क्या चाहा पहले के साथ दूसरी दूसरे के साथ और component में क्या है numerator में denominator का add करना दोनों चरफ या denominator में numerator का add करना है अब आएगा dividend यह last theorem उसकी statement लिखने पहले इस डिविडिटल theorem से पहले example number 3 देख लें if m plus 3 ratio n is equal to p ratio q minus 2 then show that m plus n plus 3 ratio n is equal to p plus q minus 2 ratio q minus 2 तो इसका solution देखते है क्या चीज आपको given है given है m plus 3 ratio n is equal to p ratio q minus 2 इसको हम फिर कैसे लिख सकते है इसको लिख सकते है m plus 3 over n और p over q minus 2 अब जो हमने theorem prove किया है theorem की statement discuss किया है component of theorem तो component of theorem के मताबब क्या होना चाहिए by compo component of theorem क्या कह रहे हैं हम जो denominator है उसको numerator में add किया जा सकता है ये काम उदर भी करना आपने है denominator में add किया इसी तरह denominator में add किया तो ये आपके पास क्या हो जाएगा m plus n plus 3 over n वो आजएगा p plus q minus 2 over q minus 2 तो ये आजएगा m plus n plus 3 ratio n is equal to p plus q minus 2 ratio q minus 2 तो इसमें हमने component of theorem जो है वो यूज किया है इस example को solve करने के लिए next हम देखते हैं dividend theorem next study theorem of dividend ये component of theorem इसका reverse है जैसे आप देख रहे हैं कि a ratio b is equal c ratio d क्या कह रहा है then a minus b last component अब हमने क्या किया था a plus b किया था numerator में जाकर denominator add किया था इदर भी numerator में जाकर denominator add किया था अब क्या कर रहे है subtract यानि जो first part है वो ये कहता है कि अधर a ratio b ब्रबर दी हुई है c ratio d के यानि a over b ब्रबर है c over d के तो आप a में से b को subtract करें और then c में से d को subtract करें तो ब्रबर हैगा answer component में क्या किया था ज़र अब ताइए का जए component में plus किया था dividend में क्या करना है minus बाकी है वही कुछ तो इससे क्या निकलता है हमरे पास a minus b ratio b is equal to c minus b ratio d और इसका जो second part है जो ये कहता है के a over b यानि आपके पास था a ratio b is equal to c ratio d ये imply करता है a over b is equal to c over d इसमें वह ये कहता है के आप denominator को subtract कर दें new me letter में से denominator को subtract कर दें new me letter से denominator वहां भी हम यही कर रहे थे वहां हम numerator में जाके subtract कर रहे थे यहां denominator में subtract कर रहे हैं ये बात follow कर रहे हैं सब लोग तो इससे क्या पता चला हमें a ratio a minus b is equal to c ratio c minus d तो ये आ गया a ratio b minus next कुछ questions है next tip example number 4 है if m plus 1 ratio n minus 2 is equal to 2 p plus 3 ratio 3 q plus 1 then show that तो अब आपने देखना है कि इसमें कौन सा थेरंग यूज़ होना है दिया क्या हुआ है m plus 1 ratio n minus 2 किसके बराबर दिया है 2 p plus 3 ratio 3 q plus 1 अब लाना क्या है आप अगर गौर करें तो जो हमने लानी है ratio उसमें denominator change नहीं हो रहा given ratio का denominator n minus 2 है और जो answer आ रहा है ये पहले समय दें उसका भी denominator n minus 2 है इदर भी given ratio का denominator 3 q plus 1 और इदर भी 3 q plus 1 है इसका मतला मैं कुछ और करना है denominator change नहीं करना है यहां से आपके पास आया क्या m plus 1 over m minus 2 is equal to 2 p plus 3 over 3 q plus 1 denominator को change नहीं करना है तो लगाना भी क्या है हमने component लगाना है या dividend लगाना है देखें जी component लगाना लगाएंगे तो यह नीचे वाला उपर हमें add होगा उपर नीचे वाला उपर add होगा तो m plus 1 plus n minus 2 आएगा तो आप बहुर करें के m minus n आ रहा है m minus n कैसे आ सकता है dividend हो शाबाज नीचे वाला को सब्सक्राइब करें तो आप यहां पर यह दिखेंगे dividend भी दो है ना एक यह और एक यह पहले वाला लगेदा जाएंगे क्योंकि पहले वाले में denominator चेंज नहीं होता जो पहले वाला है उसमें denominator वही रहता है जो original denominator दोनों के वही रहते हैं तो इसमें जो question हमने solve करना था उसका given का denominator दोनों का और आने वाले का denominator सेम है लेहाजा हमने dividend लगाना तो क्या दिखेंगे using g m plus 1 plus n minus 2 ऐसा ही करेंगे ना numerator में denominator add कर देंगे और denominator वैसे रहेगा add नहीं dividend काना सब्टेट करेंगे ठीक है अभी तम यही जो बात कर रहे थे 2p plus 3 3 minus 3q plus 1 over 3q plus 1 यहां से क्या रहेगा m plus 1 minus n plus 2 over n minus 2 यहां से 2p plus 3 minus 3q minus 1 over 3q plus 1 ठीक है अब यह देखें क्या होगा यहां पे m minus n plus 3 over n minus 2 is equal to 2p minus 3q plus 2 over 3q plus 1 तो यह question था अब अब जैसे के इसके नाम से जाहिर है theorem of component dividend component में क्या हम करते हैं addition करते हैं और dividend क्या करते हैं subtraction तो यह इसके नाम से जैसे जाहिर है इसमें दोनोई काम simultaneous करने हैं और वह होते वह नजर आ रहे होगा आपको कहता है if a ratio b is equal c ratio d then first part क्या है a plus b ratio a minus d यहां component होई और यहां dividend होई यही काम उसमें भी करते हैं इधर भी यह देखें यहां पहले dividend होई है और यहां component होई इसलिए इस theorem का नाम है component dividend हो अब ज़रा देखते हैं इसकी जो proof की तरफ अगर और फर्स पार्ट में देखें के a ratio b ब्राबर है किसके c ratio d के यहां से आजेगा a over b is equal to c over d अब component और db dindo क्या कहता है component और यह कहता है a plus b और db dindo यह कहता है a minus b यह समय जाए यह समय जाए मैंने denominator को उपर add किया है और denominator को subtract किया इसी तरह इजर क्या करना है denominator को उपर add करना है और denominator को नीचे से subtract करना है component और dividend दो रोग समय जाए इसका यहां से फिर क्या निकलेगा यहां से निकलेगा a plus b ratio a minus b is equal to c plus d ratio c minus d first part है second part जो है वो क्या है second part में काम तो बहीं से शुरू करेंगे a sorry उसी से शुरू करेंगे के a ratio b बराबर है किसके c ratio d के और यहां से आएगा a ratio b बराबर किसके है a और b के यह c और d के इसमें आप पहले dividendo करें a minus b और फिर component करें a plus b इधर भी c minus d dividendo और फिर component c plus d इस तरह से आपके पास यह आजेगा a minus b ratio a plus b is equal to c minus d ratio c plus d तो यह था component dividendo theorem आज के lecture में हमने theorem जाफ proportion किये सबसे पहले क्या था सबसे पहला बोले ज़रा invertendo दूसरा alternative तीशरा क्या था चेक कीजिएगा component चौथा dividendo और पांचवा क्या था component dividendo तो आज का lecture हम गहीं वाइड़ अप करते हैं क्योंकि आप बहुत ठक चुके हैं और अब component or dividendo को हम इस्तिमाल करेंगे next lecture में आप सब जो हैं पहले ये चारों के चारों ये पांच थेरन लम्याज की हैं इनको अच्छी तरह पड़के आईएगा असान से हैं को मुश्कल नहीं फ्रीक है okay आप लुट पांप लुट